अपने संसदीय क्षेत्र रायबरेली पहुंचे कांग्रेस सांसद राहुल गांधी। बछरावा में चुरुवा हनुमान मंदिर में की पूजा अर्चना। राहुल ने शहीद कैप्टन अंशुमान के परिवार से की मुलाकात। राजस्थान बजट को लेकर गोविंद डोटासरा ने बीजेपी को घेरा। सीएम भजनलाल के सामने रखी शर्त, बोले हमने जो बजट दिया था उसको बीजेपी पूरा कर सकती है तो हम मानेंगे इन्होंने कुछ किया। संजय राउत का पीएम मोदी पर बड़ा हमला, बोले पीएम मोदी रूस, इटली और लंदन जाते हैं लेकिन मणिपुर क्यों नहीं जाते? मणिपुर हमारे देश का हिस्सा नहीं क्या? हाथरस हादसे पर एस I T ने सौंपी करीब तीन सौ पेज की रिपोर्ट, एक सौ उन्नीस लोगों के बयान शामिल, भोले बाबा का नहीं है जिक्र। शरद पवार ने महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए एक सीट पर की उम्मीदवार की घोषणा। तासगांव कवथे महाकाल विधानसभा क्षेत्र से रोहित पाटिल को समर्थन देने की की अपील। महाराष्ट्र में बड़ा प्रशासनिक फेरबदल, सरकार ने ए डी जी आई जी रैंक के दस I P S अधिकारियों का किया तबादला। गुजरात के मेडिकल कॉलेजों में फीस बढ़ने पर कांग्रेस ने जताई नाराजगी। कांग्रेस ने राज्य सरकार से की फीस बढ़ोतरी वापस लेने की मांग। कठुआ में सेना की गाड़ी पर हमला, पांच जवानों की गई जान, पांच घायल। लोकल गाइड ने हमलावरों की की मदद, कश्मीर टाइगर्स ने ली जिम्मेदारी। दिल्ली में इंटरनेशनल ऑर्गन ट्रांसप्लांट रैकेट का खुलासा, महिला डॉक्टर समेत सात गिरफ्तार। मास्टरमाइंड बांग्लादेशी, पच्चीस से तीस लाख रुपए में होती थी डील। बिहार में उद्घाटन से पहले ही नेशनल हाईवे की सड़कों में आई दरार, एन एच ए आई की निर्माणाधीन सड़क की गुणवत्ता पर उठे सवाल। रूस के दो दिवसीय दौरे पर पीएम मोदी, मॉस्को में भारतवंशियों से कहा हमारे लिए रूस मतलब भारत के सुख दुख का साथी। रूस का बड़ा फैसला, रूसी सेना में भर्ती भारतीय लौटेंगे वापस। पीएम मोदी के रूस दौरे पर अमेरिका की भारत से खास अपील, कहा यूक्रेन संघर्ष का कोई भी समाधान संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत ही निकालना सुनिश्चित करें। ट्रंप को हराने के लिए मुझसे बेहतर कोई नहीं, राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी से हटने के दबाव पर बाइडेन का दो टूक जवाब, बोले मैं इस रेस में बना रहूंगा और डोनाल्ड ट्रंप को हराऊंगा। चीन को झटका, जासूसी जहाजों को मंजूरी देने पर पलटा श्रीलंका। मंत्री बोले मेरे बयान का गलत मतलब निकाला, अभी तक विदेशी जहाजों से बैन हटाने पर फैसला नहीं। नाटो सदस्यों में अलग थलग पड़ा कनाडा, रक्षा खर्च में कटौती से निशाने पर आए जस्टिन ट्रूडो। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट में दावा, वादे के मुताबिक रक्षा खर्च नहीं कर पाया कनाडा। खरीफ सीजन में धान की बुवाई का रकबा उन्नीस दशमलव तीन पांच फीसदी बढ़ा, दलहन में करीब पचपन प्रतिशत की तेज बढ़ोतरी, कृषि मंत्रालय ने जारी की रिपोर्ट। भारत में पिछले साल रोजगार वृद्धि दर छह प्रतिशत रही, आर बी आई ने जारी की रिपोर्ट, एक साल में बढ़ी छियालीस दशमलव सात मिलियन नौकरियां। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीसरा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच आज चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में शाम सात बजे से शुरू होगा मुकाबला। सीरीज में दक्षिण अफ्रीका एक शून्य से आगे।
फिल्म निर्माता करण जौहर का छलका दर्द, कहा मैं स्कूल के बाकी लड़कों से अलग था, मेरे पिता एक बेहतर बेटे के हकदार थे। अमेरिका में होगी कल्कि two eight nine eight A D की विशेष स्क्रीनिंग, नाग अश्विन भी करेंगे दर्शकों से बातचीत। दो हज़ार चौबीस की सबसे बड़ी हिंदी फिल्म बन चुकी है कल्कि।